तो वाइस आ गया है संडे वक्त होता है है आपके पूछे गए एवी से रिलेक्टेटर सवालों के हम आंसर देते हैं और साथ में कुछ एवी से रिलेक्टेड तभाह केद़ अप्डेट्स में हैं जो कि आद की इस वीडियो में आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला क्योंकि 22 मार्च से पहले आप यह स्कूटर परचेज कर लो क्योंकि उससे पहले तक आपको इंडिया के साउथ सिटी में यह तीन ओफर देखने को मिल रहे हैं और नौर्थ सिटी में आपको 10,000 रुपे का डिसकाउंट देखने को मिल रहे हैं पाकि इसके उपर हमने फुल ड तो देख सकते हैं आप किस-किस तरीके के लोग हैं आपर इनके लिए क्या अब ओला कंपनी अलग से रिमोबिल बैटरी पैक वाला स्कूटर बनाए है या फिर इनको किसी और स्कूटर पर सिफ्ट होना चाहिए जैसे कि वीदा इलेक्टर के स्कूटर है उस पर सिफ्ट होन मिलेगी एक OTA अपडेट की दुआरा बट ऐसा नहीं हुआ कंपनी आपर एक नया गेम खेल गई है कंपनी ने पुराने कस्टमर को बिल्कुल भी अपडेट नहीं देने वाली और वह अपने एक नए मोडल यानि कि प्रिम एडिशन एक 2030 उन्होंने नहीं लाँच कर दिया ह जो की डिल लाग रुपी के असपास में है जो की काफी ज्यादा ओवर प्राइज है पाकि आप लोगों की क्या है रहा है इस बारे में कमेंट करके जोरू से बताना हाला कि यह कार ट्राटा ट्यागो एवी से कहीं ज्यादा महंगी है और इसमें आपको रेंज भी ओल्मोस्ट ट्राटा ट्यागो जैसी देखने को मिलेगी यानि की डेर सो से 200 किलोमेटर के बीच में नेक्स दोस्तों है आपर वीदा कंपनी का अगर आप इलेक्टर के स्कूट लेने की सोच रहे हैं तो यहाँ पर उनकी SLA सावने आ गही है यहाँ पर कंपनी ने बताया था कि हमारी IDC रेंज 165 किलोमेटर की है बट अब उनकी वेबसाइट पर अगर आप जाकर चेक आउट जो कि सच में काफी ज़्यादा निरास करने वाला है यहाँ पर आपको वी आपको वीदा वीवन प्रो में 95 किलोमेटर की रेंज डेकेनों मिल रही है तो आप लोगों किया है रहा है इस बारे में कमेंट करके जरू से बताना तो यह तो हो गई कुछ EV अपडेट अब ले लेते हैं आपके सवाल and मेरे जवाब तो सबसे पहले कमेंड ले ले लेते हैं आपर मनी स्कोचर का मैं ओला चलाता हूँ मेरा वेट 116 किजी है इको मोन में मुझे 125 किलोमेटर का चलता है और मेरे भाई का 85 किजी वेट है वो 140 किलोमेटर चला लेता है कम range 2, सश्ते में तो काफी स्कोटी है तो यहाँ पर ये बात सच्च है कि सश्ते में हमें काफी सारी स्कोटी देखने को मिल जाती है बट अगर हमें एक सस्ते में अच्छी range देखने को मिले तो काफी अच्छी बात होगी यहाँ पर Ether Electric Scooter के बारे में बोल रहे हैं यूटकि एक सस्ता एलेक्ट्रीक स्कूटर भी आने वाला है, बाकी देखते हैं कि एथर एलेक्ट्रीक स्कूटर इतना सस्ता तो लोंच नहीं करेगा, क्योंकि वो अपना जो अभी प्रिजेंट इलेक्ट्र की स्कूटर है, वो भी 1.5 लाग रोपे के आसपास में आपको दे हुआ है और उनको अभी डिलीवरी नहीं देंगे जब तक तब तक यह नए बुकिंग स्टार्ट नहीं करेंगे नेक्स्ट यहां पर एक और कमेंड ले लेते हैं अस्मनी अक में पूछते हैं बाउंस इन फ्रिटी के लिए प्राइस किया है इसकी स्टार्टिंग प्राइस य यहां पर एक और कमेंड लेते हैं सुमिच सिंग फूछते हैं आप 14 मार्स दिखा रहे हैं पबलिक को बेकॉफ बना रहे हैं तो यहां पर ओला एसे सिरीज के बारे में मैंने आपको पहली बोला था जब इन्होंने लौच की थी कि यह जब भी आप बुक करोगे तो आप मा काल में देखनों को मिलते हैं यहां पर यह मैने में अपनी प्राइस कर देते हैं बसप्सित्त्री से तो यहां पर आप कि सब्सक्रांगे का गाहां आए थाइy वो बहे करें के मिल रही है वो भी इतनी महेंगी कोश्ट के बाद में तो यहां पर सिर्फ अब Ola S1 Pro ही वची है जो की 1,40,000 रुपे की पढ़ती है और उसमें 130 km के आसपस में रेंज देंगे नों को मिल रही है जो की काफी अच्छी रेंज है अगर देखा जाए तो और सब अब एक रह जाती है, simple one उसका देखते हैं कि उसके बाद में क्या होता है next comment ले लेते हैं, आपर अरपित सेती पूछते हैं भाई, insurance claim में DL ना हो, तो claim नहीं होगा, क्या तो बिल्कुल भी नहीं होगा अगर DL आपके पास नहीं है तो बिल्कुल भी claim नहीं मिलेगा क्योंकि claim तभी मिलता है जब कोई साहने person होगा जब आप drive कर रहे होते हैं अगर drive कर रहे हैं तो drive के साथ में आपके पास DL भी होना चाहिए तो DL लगेगा तभी आपको claim मिलेगा तो ये थे दोस्तों overall आपके पूछे गए EV से रिल्टेटर सवाल बाकि आप लोगों के कोई भी सवाल हो सुझाओ तो आप भी हमें नीचे hashtag ask EV करके comment box में या Instagram, Twitter वगारा पर पूछ सकते हैं बाकि दोस्तों वीडियो चलेगे हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना मैं मिलता हाथ से को और इसी नई वीडियो में तब तक लिए stay safe and safe right